Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa Ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में dhaba style paneer masala की रेसिपी लेके आए हैं, जो बच्चे बड़े सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। इसे आप नॉन, कुलचा या फिर चपाती रोटी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। इस तरह की फुली फुली रोटियां कैसे बनाते हैं इसका वीडियो भी हमने हमारे चैनल में अपलोड कर रखा है, तो आप वो भी देख सकते हैं। शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे पैन और पैन में हमने यहाँ पे तेल डाल दिया है। तेल को जो है हमें अच्छे से गर्म कर देना है। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद में हम यहाँ पे ऐड कर देंगे प्याज, जिसे मैंने लंबे लंबे स्लाइस में कट करके ले लिया है। और इसे हमें जब तक पकाना है तब तक कि इसका कच्चापन निकल ना जाए। तो कच्चापन निकलने तक ही आपको पकाना है, इसे सुनहरा कलर होने तक नहीं पकाना है। अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप चाहे तो साबुत भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे भी हम इसे पीस के इसकी प्यूरी बनाने वाले हैं। तो लहसुन और अदरक का भी कच्चापन निकलने तक हम इसे अच्छे से पका देंगे। तो ये हमारे यहाँ पे अदरक और लहसुन भी पक चुके हैं। तो गैस की फ्लेम बिल्कुल कर देंगे लो और लो फ्लेम पे मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। अब हम यहाँ पे डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। मसाले जो हैं आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं और इन्हें हम तेल छोड़ने तक अच्छे से पका लेंगे। गैस की फ्लेम आप बिल्कुल लो रखें, इस बात का खास करके ध्यान रखें, क्योंकि कभी-कभार मस-, हाई रहने से मसाले जो हैं जल सकते हैं। तो अगर ज़्यादा गर्म है तो गैस की फ्लेम ऑफ करके भी आप मसालों को जो है ऐड कर सकते हैं। तो मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे टमाटर, जिसे मैंने बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके ले लिया है। और टमाटर को भी हमें जब तक पकाना है तब तक कि ये बिल्कुल सॉफ्ट ना हो जाए, तो सॉफ्ट होने तक हम इसे अच्छे से पका लेंगे। वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स, मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल प्रेस ज़रूर कीजिए। तो ये हमारे टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं, तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ठंडा कर देंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे दूसरा पैन और दूसरे पैन के अंदर सेम प्रोसीजर तेल डाल देंगे। आप चाहे तो तेल, घी, बटर किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे हम अच्छे से गर्म होने देंगे और हम यहाँ पे ऐड कर देंगे गरम मसाले। तो गरम मसालों में सबसे पहले मैंने यहाँ पे तेज़ पत्ता डाल दिया है, दालचीनी डाल दिए हैं, एक हम यहाँ पे डाल देंगे स्टार फूल और एक यहाँ पे डाल देंगे बड़ी इलायची। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। दो हम यहाँ पे लौंग डाल देंगे और एक हरी इलायची डाल देंगे और इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। Paneer को जो है मैंने इस तरह से बड़े-बड़े स्लाइस में कट कर दिया है और जो मसाला मैंने ठंडा होने के लिए रखा था उसे मैंने पीस के उसका प्यूरी रेडी कर दिया है। तो ये देखिए, इसे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट आपको रेडी करना है, यानी कि ग्रेवी रेडी करनी है। इसे हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। इसे ऐड करते समय ध्यान रहे क्योंकि ग्रेवी के छींटे बहुत उछलते हैं। थोड़ा सा हम पानी डाल के जार के अंदर वो भी सारी ग्रेवी को ले लेंगे। बहुत ही स्मूथ रहेगी तो एकदम ढाबा स्टाइल या फिर रेस्टोरेंट स्टाइल जैसा स्मूथ सी ग्रेवी बनेगी। तो इसे अच्छे से पीस के आपको ले लेना है। अब हम लगा लेंगे ढक्कन और इसे हम लो फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में उबाल आ चुका है। तो अब हम यहाँ पे Paneer के टुकड़ों को ऐड कर देंगे। Paneer के टुकड़े आप देख पा रहे हैं, मैंने बड़े बड़े रखे हैं क्योंकि हम ढाबा स्टाइल बना रहे हैं। तो ढाबा स्टाइल वाले Paneer के टुकड़े बड़े ही होते हैं। तो ये देखिए, इसे हम एक मिनट के लिए पका देंगे और सर्व कर देंगे। तो ये लीजिए हमारे पनीर मसाला बनके रेडी हो चुका है। मिलते हैं नई रेसिपी में।